तो साथियों यह है आपके समने problem जिसका आपको temporary solution में ने पहले बताया था इस तरह से यानि कि इसको लगा कर और इस पर टेप लगा सकते हैं तो वो इसका temporary solution हो जाएगा लेकिन अब बारी आती है इसका permanent solution करने की अब यह problem हुई कैसे आप लोग वो थोड़ा से दिखा देते ह यहां पर आप लोग देखोंगे यह जो इसके यह वाले यहां पर यह जो इसके पेश लगते थे इस वाले जो पेश लगते थे वह जगां पर यहां से गयाँ मोटे निकल जाते जैसे आपको नीचे गिरा हुआ दिखाई दे रहा है तो इसका temporary solution तो मैंने आपको ठेप से ब पर आप अगर इसको बच्चों की पहुंच से इसको दूर रखना चाहते हो तो आप ऐसा कुछ कर सकते हो इस टेप को लगा कर लेकिन अपार यह आती है इसका को भी काम आप लोग करते हो तो उसको करने से पहले आप लोग सुनिशित कर लें कि इनके अंदर करन्ट ना हो और इसी वाज़े से मैंने पूरे घर की लाइन जो है वो काट दिया याने की करन्ट इनके अंदर बिल्कुल भी नहीं है और फिर भी हमने इसको टेपिंग कर दी क याने कि कुछ आज्सा हो गया तो ज्यादा खर्चा हो जाएगा और ज्यादा दिक्कत आ जाएगी तो यहां पर यह है हमारे पास यह बोर्ट था इसके अंदर लगा हुआ था तो सबसे पहले इन वायरों को यहां से हम निकाल लेते हैं इसके अंदर से और निकालने के या फिर आप और भी कई चीज कर सकते हैं लेकिन जो सबसे सस्ता सॉल्यूशन है वो यही है जो मैं आपको यहां पर बताने बारा हूँ यानि कि इसमें कोई पैसा खर्च नहीं होना केबल आपके चार पेच लगेंगे और चार गिट्री लगेंगी और आपका काम हो जाएगा आप देखते हैं कि यह हमारा काम करता है या नहीं क्योंकि कई बार क्या होता है जो चीज हम दिमाग लगाते हैं वह कई बार फेल हो जाती है तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि इसको देखते हैं करके कि यह होता है या नहीं से पहले हमें इसकी मार्किंग करनी होगी मार्किंग वो कर ले यानि कि इसका निसान ले ले इसके ऊपर ताकि हमें पता चल जाएगे बोर्ड हमारा यहां पर लगेगा आप लोगों के लिए दिखाई दे रहा होगा यहां पे यहां पे और यहां पे तीनों तरफ मैंने इसके लगा दिया है इसको बनाने के लिए हमें सबसे पहल आने होंगे ताकि जो हमारी ड्रिल बेट है वो इसके अंदर अच्छी तरह से काम करने लगे किसी भी नुकिली चीज से आप ऐसा कर सकते हैं क्योंकि यह काफी ज्यादा चिकनी होती है के दूसे हैख चलिकना क्या है और दूसरा एक अइसा ही इतनी ही दूर इससे यहां पर लगाना है एक लगाना आपको नीचे आपने आपके पास अप एक लगाने चाहूं तो एक लगाशक्ते हो में आप एक लगा रहा हूंना vacunhp के इंदर सुरांत इचा कि यहां पर सारा काम कंप्लीट हो गया आप लोग देखो कि यहां पर कितनी लग चुकी है इनके अंदर हो चुके हैं अब बारी है बस इस वाले सिक्रू की जो ड्रेडिंची का आता फिटिंग वगरा भी यूज होता है मोस्ट लिए सबसे ज्यादा यूज होने वाली चीज है आप इसकी जगा जिप्सम सिक्रू का भी यूज कर सकते हो जिसको चार खोने होते हैं उस वाले का और इसके बाद सिंपल ही इनको इसके अंदर कसना है और यह आपका ऐसा पोर्टेवल वोड तयार हो जाएगा जिसको आप खोलके अपना सही भी कर सकते हो उषके बाद फिर से इसको लगा सकते हो और नहीं आपके इसके लदर पैसे खर्चूंगे केबल यही खर्चा आना है जो आपका इनसक्रू का आया है बाकी और कуш केंदर नहीं आना है अब आप लोग सोचे रहे होगा यह कैसे इसको अच्छी तरह से तो साथ यहां पर आप लोग देखो गए यह बोर्ड अच्छी तरह से पर्मनेंटली यहां पर रुख गया है नहीं हमें इसके लिए ओवर साइज सॉकेट खरीदनी पड़ी और नहीं और कुछ करना पड़ा यहां पर केबल इस तरह से सिक्रू हमनें लगाए हैं और इनका यह वाला कॉर्णर है इससे रुख गए हैं और यहां पर देखो को यह भी से लोक है और यह भी से लोक है और आप लोग ईजीली लगा सकते हो हां बसरत एक चक्कर है कि इसके अंदर आप सौकेट को बदल नहीं सकते यानिक जो इसकी सीट है इसको बदलोगे तो उसके हिसाब से आपको और बड़े होल करने पड़ सकते हैं अगर छोटी रही तो इसमें फिट नहीं आएगी के बल यह नहीं सीट इसके अंदर लग सकती है तो वह तो बेशिकली वही होती है जो सीट हम लगा देते हैं एक बार फिटिंग के टाइम पर वही होती है बोड के साथ यह इसका एक पर्मनेंट सॉल्यूशन बन गया है और काफी अच्छा सॉल्यूशन है यानि कि इसमें कोई भी दि अच्छा सॉल्यूशन